सेशन सर के साथ होने वाला है, सो सबसे पहले तो मेरा यही question रहेगा कि tough क्या होता है, बी-Pharma जादा tough है या बी-A-C nursing जादा? देखिए जहां तक की बाद जो सवाल है कि tough क्या होता है, तो मेरा तो मनना है कि tough कुछ नहीं होता है, आपकी मांसिक्ता अगर जो है कि पढ़ने की जानने की जब तक आप learning के लिए या समझने के लिए पढ़ाई करते हैं तो आपके लिए कुछ टफ नहीं है लेकिन जब आपके ओल टाइम पास के लिए पढ़ाई करना शुरू करते हैं तो सब कुछ टफ है लेकिन जहां तक कि अगर जो कमपरीजन किया जाए बी-फार्मा और बी-एस्टी नर्सिंग में तो यह कहना बहुत मुश्किल होगा कि बी-फार्मा टफ है या बी-एस्टी नर्सिंग दोनों कोर्स में चीज़े अलग अलग है बी-फार्मा जिसमें की research based चीज़े जाती है कैसे research की जाएगी कैसे manufacture किया जाएगा कैसे नए फार्मलेशन को डबलिप किया जाएगा और जो भी अभी तक available है उनकी history क्या है वो पढ़ाया जाता है जबकि बी-एस्टी नर्सिंग में